क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं 6 March का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में और मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन जो है UPSC और अदर स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए। आज जो हमने टॉपिक चूज किए हैं वो हैं Ease of Living Index 2020, ministry of housing इसको जो है लॉन्च करता है। एक नया इंडेक्स लॉन्च हुआ है, समझना बहुत जरूरी है इसके बारे में कौन सा है वो। और First World Report आई ऑन Hearing, श्रवण पे पहली रिपोर्ट आई है, WHO ने पब्लिश करी है। विश्व में स्वतंत्रता संबंधी 2021 की रिपोर्ट, इसमें इंडिया की रैंकिंग अच्छी नहीं है। क्या है, कौन इसको पब्लिश करता है, सब जानेंगे। और इसके बाद हरियाणा ने एक नया काम कर दिया जो 2019 में आंध्र प्रदेश ने किया था। हरियाणा ने कोटा लॉ लाने की, रिजर्वेशन आरक्षण जो है private jobs में लाने की कोशिश की है। देखते हैं कितना कामयाब होंगे। और Sri Lanka द्वारा नई भारत जापान द्वारा बंदरगाह बनाया जा रहा है, उस परियोजना को मंजूरी दे दी गई है। पीछे आप लोगों ने पढ़ा था, एक को जो है इन्होंने मना कर दिया था, ट्रेड यूनियन वहाँ पे जो है मना कर रही थी, तो उसके दबाव में आके उन्होंने कहा था राजपक्षे ने कि हमने, हमें कैंसिल करना पड़ रहा है। ठीक, आगे बढ़ने से पहले आप लोग के लिए जेंटल रिमाइंडर है कि EPFO का 9 March से पूरा कंप्लीट Paid Group चालू होने वाला है और UPSC का 2021 का अभी मैंने NOTIFICATION से रिलेटेड सारी चीज़ें उसको समझाई थी, वो देख लीजिएगा। 12 March से UPSC कंप्लीट हमारा जो है Paid Group चालू होने वाला है। आप लोग को अगर ज्वाइन करना है तो सिर्फ इन दोनों नंबरों पर eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। कंप्लीट Paid Group का मतलब कंप्लीट Paid Group है, इसमें आपको test series, study material, dedicated discussion और पर्सनल गाइडेंस सब कुछ मिलेगा। और UPSC के लिए, EPFO के लिए जो है Important Topics भी आखिरी में दिए जाएंगे कम समय में और उस पर डिस्कशन कराया जाएगा। ठीक, जीएस पेपर 2 जो है आपका, इससे रिलेटेड हमारा जो टॉपिक है वो है Ease of Living Index। अब संदर्भ समझ लेते हैं। जो हरदीप सिंह पुरी जी जो कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं आपके केंद्रीय आवासन और शहरी राज्य, कार्य राज्य मंत्री यानी कि हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स के, इन्होंने एक फाइनल रैंकिंग निकाली Ease of Living Index की और इस बार पहली बार म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स आया है 2020 का। ठीक, इसमें जो है आपका ये समझने की जरूरत है, जो रैंकिंग निकाली गई है Ease of Living Index और म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स, ये दो जगह निकाली गई है। ठीक, और कहा जाए सही से तो एक तो ये है कि 1 मिलियन प्लस सिटीज़ पर, ठीक, 10 लाख से ज़्यादा सिटीज़ पे, 10 लाख से 1 मिलियन माइनस यानी 1 मिलियन से कम वाली सिटीज़ पर, और जितने भी स्मार्ट सिटी प्रोग्राम चल रहे हैं उन सबको भी जोड़कर ये वाली चीज़ निकाली गई है, ये दोनों इंडेक्स। ठीक, और इसमें जो है 111 सिटीज़ ने पार्ट लिया है, ये ध्यान रखना। इसका ease living, Ease of Living Index क्या है कि ये इसका जो इसको मजबूत बनाने के लिए इस बार इसको मजबूत बनाने के लिए क्या है कि सिटीजनशिप नागरिक परसेप्शन सर्वे भी लाया गया है। अगर पूछा जाए कि किस इंडेक्स के अंतर्गत ये आया है तो Ease of Living Index के अंतर्गत आया गया है, ठीक है। क्या है ये? सिटीजन परसेप्शन सर्वे, ठीक, कि मतलब वो क्या सोचते हैं क्या है, उसको तीस परसेंट का मतलब सौ अगर उसमें निकाला जाएगा तो तीस परसेंट का वेटेज किसको है? सिटीजन के परसेप्शन को, ठीक। भाई Ease of Living हो रही है कि नहीं हो रही है सिटीजन से पूछोगे ना, तो ये वाली बात है। It examines the outcomes. अब देखो आउटकम पे ध्यान देता है, कितना इनपुट हुआ कितना आउटपुट आया, उससे फर्क नहीं पड़ता है। आउटकम समझते हो क्या होता है? आप, आपने सीमेंट सरिया सब कुछ लगा के हॉस्पिटल बना दिया सौ बेड का, ठीक, ये आउटपुट है, ठीक। इनपुट क्या था? ये सब पैसे, रॉ मटेरियल, ये सब कुछ था, आउटपुट हॉस्पिटल बन गया। लेकिन आउटकम होगा अगर ये सौ के सौ बेड यूज़ हों, अगर ये यूज़ ही नहीं हो रहे हैं और इतनी दूर बन गए हैं कि इसको कोई यूज़ ही नहीं कर पा रहा है, तो ये आउटपुट हुआ, आउटकम नहीं हुआ। तो आउटकम समझ गए ना क्या होता है? जिस चीज़ के लिए बनाया जा रहा है उसका यूज़ होना चाहिए, ठीक। और देखिए यहाँ पे पिलर क्या है, यहाँ पे क्वालिटी ऑफ लाइफ को बताया गया है। ये वाला डायग्राम एक देख लेते हैं, बहुत अच्छा सा है। ये देखिए Ease of Living फ्रेमवर्क में देखा जाए तो क्वालिटी ऑफ लाइफ का पैंतीस परसेंट का वेटेज है। इसमें education, health, housing, wash, wash क्या होता है फुल फॉर्म बताइए, यहीं पे तुरंत कमेंट करिए। और आपका सैनिटेशन और ये मैनेजमेंट वाला हो गया, मोबिलिटी, रिक्रिएशन, ठीक। इकोनॉमिक एबिलिटी पंद्रह परसेंट का वेटेज है। आपका कितना इकोनॉमिक आर्थिक जो है विकास हो चुका है, कितनी आर्थिक जो है अपॉर्चुनिटी है, ठीक। सस्टेनेबिलिटी मतलब कितना सतत तरीके से बढ़ेगा, बीस परसेंट का वेटेज है। पर्यावरण हो गया, ग्रीन स्पेसेस एंड बिल्डिंग हो गया, एनर्जी कंजम्पशन कितना कैसे कितनी एफिशिएंसी से, ठीक, वो बताया था ना बीईई वाला, ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी वाला, सिटी रेजिलियंस, और ये नया आ गया है सिटीजनशिप, सिटीजन परसेप्शन सर्वे, ठीक। तो ये वाली चीज़ थी इसमें। अभी चलते हैं फिर से वापस से यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे जो है तेरह कैटेगरी हैं, एजुकेशन, हेल्थ, ये सारी जो नीचे लिखी हुई थी, water supply to household wash हो गया, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ये तेरह कैटेगरी हैं। और ये सब कुछ मिला के जो है सत्तर परसेंट होता है। तीस परसेंट किसका है? सिटीजन परसेप्शन सर्वे का है। म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स, ये नया पहली बार आया है, इसने Ease of Living Index के फ्रेमवर्क को जो है और ज़्यादा एक्सपेंड कर दिया, बढ़ा दिया है इसका दायरा, और इसमें क्या है रोबस्ट भी काफ़ी बना दिया है, ठीक। पहली बार नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक मूल्यांकन भी शुरू किया गया, पहली बार हो रहा है। और Ease of Living Index जो है मेजर करता है कई स-, ये देखो इसमें देखो दो चीज़ें हैं, ठीक, इसमें दो चीज़ें हैं। Ease of Living Index जो है दो, एक तो परफॉर्मेंस इंडेक्स है, म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स, और Ease of Living Index है। अब जो भी इंडिकेटर, जो भी आउटकम, आउटकम आया है, उसको मेजर करेगा Ease of Living Index, ठीक। और जो आउटकम आया है वो किस कारण से आया है, इसको कौन मेजर करेगा? ये करेगा म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स। समझ में आया? देखो जो भी आउटकम आ रहा है कि भाई अच्छा इकोनॉमिक वो हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, वो कितना क्या कैसे कौन सा इंडिकेटर है, ठीक, उसको मेजर करेगा, ठीक। आउटकम ऑफ द इंडिकेटर को मेजर कौन करेगा? Ease of Living Index. और ये आउटकम कैसे आया, किस कारणों से आया, क्या फैक्टर है उसके पीछे, वो म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स मेजर करता है। ये बेसिक डिफरेंस है दोनों में, पूछ सकता है यहाँ से क्वेश्चन बनाकर, ठीक। म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स जो है ये आपका नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सभी नगर पालिकाओं के पूर्व निर्धारित कार्यों में उनके प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के लिए प्रतिबद्ध है। मतलब ये जितना भी पहले से इनको फंक्शन दिए गए हैं म्युनिसिपलिटीज़ को, उनको एसेस करेगा, उसका विश्लेषण करेगा, सब कुछ करेगा म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स में। अब देखो जो आउटकम मतलब क्या इसमें रैंकिंग में कौन पहला दूसरा रहा है समझ लेते हैं। सबसे जो मिलियन प्लस वाली हैं, दस लाख से ज़्यादा सिटी जो है उसमें बेंगलुरु फर्स्ट है, पुणे सेकंड है, ठीक। जो मिलियन से कम वाले हैं उसमें शिमला फर्स्ट है, उसके बाद भुवनेश्वर और ये सारी चीज़ें हैं। जो मिलियन प्लस कैटेगरी है उसमें अगर म्यूनसिपलिटी नगर पालिका में अगर देखोगे तो इंदौर हाईएस्ट है, और जो अगर दस लाख से कम वाले में देखोगे तो न्यू दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जो है वो फर्स्ट है, ठीक। ये सारी चीज़ें थी यहाँ पर। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट आई है किस पर, हेयरिंग पे, यानी कि श्रवण पे, ठीक। अब इसमें क्या है, हर्षवर्धन जी अभी एक बात ध्यान रखना, एग्जीक्यूटिव बोर्ड जो होता है WHO का, ठीक, उसके चेयरमैन हैं इस समय हर्षवर्धन जी, ठीक। उन्होंने इन्हीं के अंतर्गत जो है अभी ये रिपोर्ट लॉन्च करी गई है, हर world report on hearing, WHO ये लॉन्च ने किया है लॉन्च, ध्यान रखना। इसमें ये क्या है, अब तो कई सारी फाइंडिंग्स में बताई जाएंगी, फैक्ट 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 है। एक में से चार में से एक बच्चा जो, जो पर्सन है पूरी दुनिया में उसको कुछ ना किसी तरीके से कुछ हेयरिंग लॉस है, हो जाएगा 2050 तक। सत्ताईस हज़ार बच्चे जो है हर साल इंडिया में बहरे पैदा होते हैं। हेयरिंग इम्पेयरमेंट और लॉस जो है वो ज़्यादातर देखा है तो डायग्नोज नहीं हो पाता है, इसलिए नेग्लेक्ट किया जाता है, आसानी से पकड़ में नहीं आते हैं क्योंकि दिखते ही नहीं है, ठीक। तो ज़्यादातर ये अधिकतर जो है उपेक्षित रह जाते हैं, ठीक। और इसके बाद क्या है, कई सारे चिल्ड्रन जो है वो बेनिफिट ही नहीं मिल पाता है, जो भी technology है और उससे वंचित रहते हैं ये लोग, तक क्योंकि जिनकी जागरूकता ये सब नहीं है, ठीक। अब यहाँ पे कुछ जो लो इनकम कंट्रीज़ हैं वहाँ पे क्या है, बहुत ही कम या सुविधाएं नहीं है। अठहत्तर परसेंट लोगों के पास जो है ई एन टी स्पेशलिस्ट ही नहीं है, मतलब दस लाख पर एक भी ई एन टी स्पेशलिस्ट नहीं है, समझ रहे हो आप। और तिरानवे परसेंट के पास देखा है तो एक भी ऑडियोलॉजिस्ट भी नहीं है पर मिलियन पर। और सत्रह परसेंट के अगर सुनो तो एक या एक से ज़्यादा स्पीच थेरेपिस्ट ही है सिर्फ आपका पर मिलियन पर। पचास परसेंट जो है One or more teacher for deaf अच्छा थेरेपिस्ट यहाँ पे नहीं है, ठीक? थेरेपी करने वाले one or more speech therapy करने वाले पर मिलियन पर सत्तर परसेंट के पास ही हैं, ठीक? और अगर पचास परसेंट देखा जाए तो एक या एक से ज़्यादा टीचर हैं बहरों वाले आपके पर टेन मिलियन पर पर दस लाख पर, ठीक? तो काफ़ी मतलब कम है जो थेरेपी देने वाले हैं, जो डेफ टीचर हैं, जो ये सारी चीज़ें हैं, ये कम है। श्रवण संबंधी समस्याओं का मुख्य कारण क्या है? एक तो यही है कि भाई हम अगर देखा जाए तो इम्यूनाइजेशन जो टीकाकरण होता है, रुबेला का, मेनिंजाइटिस का, इसको अगर हम करें तो अच्छे से रोक सकते हैं, ठीक? और मैटरनल और नियोनेटल केयर यानी कि मदर का और जो नवजात शिशु है उसकी हम अच्छे से वो करें। ओटाइटिस मीडिया को जो है, जो कि इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ होती है मिडिल ईयर की, उसका हम लोग को अच्छे से प्रबंधन करना चाहिए। अगर वयस्क लोगों में देखा जाए तो नॉइज़ कंट्रोल, सेफ लिसनिंग और सबलांस ओटोटॉक्सिक मेडिसिन का जो है करना चाहिए ताकि अच्छा जो हेयरिंग हो सके। प्रिवेंशन मेजर क्या है इसके कि आपको तो सबसे पहली बात तो ये है कि पहला स्टेप ये है कि आपको आप आइडेंटिफाई तो कर पाओ कि मतलब उसको हेयरिंग प्रॉब्लम है कि नहीं बच्चे को, जल्दी से जल्दी या बच्चे को या किसी को भी जल्दी से जल्दी आपको आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है, क्योंकि जिसे कम सुन रहा है उसको पता नहीं चलेगा कि मुझे कम सुन रहा है, ठीक है? ये वाली बात है। यानी लॉस जो है कोई भी हो रहा है तो उसको जल्दी से जल्दी जो है डिजीज़ को पकड़ के आइडेंटिफाई करके उसको सही करना चाहिए। गवर्नमेंट के द्वारा कौन सी जो है, अच्छा ये वाली पहली बार आई है ये वाला रिपोर्ट, तो इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना। इसको यही मत सोचना कि यार ये क्या पढ़ा रहे हैं, ये यही आ जाएगा एग्जाम में, तब आप कहोगे यार क्यों आ गया पता नहीं, हमने तो ध्यान नहीं दिया था। नेशनल प्रोग्राम जो है for prevention and control of deafness, ये इंडिया का नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत जो है ये प्रोग्राम चल रहा है बहरेपन से आज़ादी दिलाने के लिए, बधिरता से, ठीक। और universal newborn hearing screening जो होती है, ये जन्मजात अगर हियरिंग लॉस हो रहा है तो उसमें इसको देख के बता देगा कि हाँ ये दिक्कत है, तो उसको जल्दी से डिटेक्ट करके कुछ इसमें जो है मेजर्स लिए जा सकते हैं। ये वाली जो स्क्रीनिंग है ये मैंडेटरी है डेवलप्ड कंट्रीज़ में, लेकिन इंडिया में मैंडेटरी नहीं है हेल्थ स्क्रीनिंग, सिर्फ केरला में है ये वाली चीज़ है। केरला इसीलिए तो हेल्थ एजुकेशन इन सब में बहुत आगे है, इसलिए केरला का ह्यूमन कैपिटल जो है बहुत ही बढ़िया है। ह्यूमन कैपिटल और ह्यूमन रिसोर्स के बीच में क्या डिफरेंस है कोई बताएगा? नाइन्थ क्लास एनसीईआरटी economy का टॉपिक है ये, जरूर बताइए, लिख के बताइए यहाँ पर, ठीक। विश्व में स्वतंत्रता संबंधी 2021 की रिपोर्ट आई है, इससे इंडिया का क्या बताया गया ये समझ लेते हैं। ये रिपोर्ट पहली, इसका नाम क्या है, डेमोक्रेसी अंडर सीज, मतलब रोकथाम हो गई है लोकतंत्र में जो है उसको घेराव घेराबंदी हो चुकी है। इसको कौन निकालता है? यूएस की गवर्नमेंट द्वारा जो है वित्त पोषित एक एनजीओ है, फंडेड है, फ्रीडम हाउस, वो निकालता है। इसीलिए जो है इंडिया ने इस पर जवाब दे दिया आज। जब तक मैं वीडियो बना रहा था या मतलब कंटेंट बना रहा था तब तक ये ये इनका आ चुका था, इसमें इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन इंडिया ने जवाब दे दिया है। जवाब वही है, जब कोई भी क्रिटिसाइज करे तो भैया तुम्हारा इंडिकेटर गलत है, ठीक। क्राइटेरिया क्या है? सिविल लिबर्टीज़ कम हो रही हैं, फिर आपकी स्वतंत्रता की जो अभिव्यक्ति है, विश्वास की जो स्वतंत्रता है, संबद्ध और संगठनात्मक यानी एसोसिएशनल और ऑर्गेनाइजेशनल राइट्स है, जो रूल का विध्यात्मक शासन है, जो व्यक्तिगत राइट्स हैं, ये सब का जो है ये सब संकेतक हैं। इन पे देखा जाता है भाई कि कितनी फ्रीडम है या कितनी नहीं है। कुछ राजनीतिक अधिकार भी जो है संकेतक हैं, जैसे कि इलेक्टोरल प्रोसेस, ठीक, किस तरीके चुनाव प्रक्रिया कैसे क्या हो रही है, पॉलिटिकल की प्लूरलिज्म, ऐसा तो नहीं सिर्फ कोई एक ही वर्ग का जो है वो कर रहा है, और उसके बाद सहभागिता, पार्टिसिपेशन। कंट्री को तीन उसमें बांटा गया जाता है, फ्री, पार्टली फ्री और not free. China not free में है, इंडिया पार्टली फ्री में है, और यूएसए तो फंडिंग कर रहा तो वो तो फ्री है ही है, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। फाइंडिंग क्या है रिपोर्ट की, इंडिया पार्टली फ्री है, पिछली बार से इनका जो है गिरा है और डाउनग्रेड हुआ है, ठीक है। यूएस जो है वो पॉइंट तो उसके गिरे हैं तीन पॉइंट, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छी इनकी रैंकिंग है। और यूनिटी जो है आपका यूनिटी, यूनाइटेड स्टेट्स जो है ये अपना विगरसली अपना जो है सिविक नॉर्म्स ये सब बढ़िया कर रहे हैं, जो कोर प्रिंसिपल्स हैं अभी तक थोड़ा सा कम, मतलब ये है कि ट्रंप के टाइम पे थोड़ा सा गिर गया था ट्रम्प इनका, लेकिन फिर भी डेमोक्रेसी बहुत फ्री है इनकी। चाइना नॉट फ्री है और इनका और जो पॉइंट्स थे वो और गिर गए हैं। मलाइन इन्फ्लुएंस है चाइना, मतलब को कहा गया है कि वर्ल्ड का पॉपुलस सबसे ज़्यादा जो है डिक्टेटरशिप है वहाँ पे, सबसे अधिक जनसंख्या वाला तानाशाही तंत्र है। चीन में शासन का घातक प्रभाव है, विशेष रूप से 2020 में देखने को मिला, ठीक। भारत की स्वतंत्रता का पतन क्यों हुआ है? हिंदू राष्ट्रवादी हितों का प्रबल होना, इंटरनेट उपयोगिता की उपयोग की स्वतंत्रता, जैसे 370 के बाद में कश्मीर बंद कर दिया गया, मीडिया की स्वतंत्रता कम हो गई है, प्रदर्शनकारियों पर नकेल है, कोई उनको प्रदर्शन करने नहीं दिया जाता है, ठीक, अभी देखा था ना आपने फार्मर्स के खिलाफ। उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अध्यादेश, यानी कि कन्वर्जन या अनलॉफुल कन्वर्जन अगर यूपी में ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है। Covid response for migrant workers, इन सब की वजह से जो है फ्रीडम काफ़ी इंडिया में कम हो गई है पिछले साल के जो है अगर कंपेयर करें। 1973 में फ्रीडम हाउस जिसने जो कि ये निकालता है एनजीओ ये, उसने एसेस किया था condition of political and civil liberties around the world पहली बार। इंडिया के देखिए यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट में दे रखा है ये आपका कि इंडिया पार्टली फ्री है, पॉलिटिकल राइट्स में इनकी चौंतीस पॉइंट हैं चालीस में से, सिविल लिबर्टीज़ में अगर देखा है तो तैंतीस पॉइंट है साठ में से, ठीक है। तो ये वाली चीज़ है, सड़सठ पॉइंट हो रहे हैं, पिछली बार इकहत्तर थे और फ्री थे, इस बार क्या है पार्टली फ्री है, कुछ कुछ फ्रीडम बची है अभी भी। क्वेश्चन आपका जो अगला तो टॉपिक है वो है जीएस पेपर थ्री से, हरियाणा का कोटा लॉ, ठीक, प्राइवेट जॉब्स में। अच्छा, हमारे यहाँ एफर्मेटिव एक्शंस होते हैं तो वो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट किस आर्टिकल के अंतर्गत दिया जाता है संविधान में? आर्टिकल नंबर 16 के अंतर्गत, ठीक। लेकिन उसमें कहीं पे भी प्राइवेट की बात नहीं करी गई है, ठीक। हरियाणा ने क्या कहा है कि जो भी प्राइवेट सेक्टर की जॉब हैं उसमें जो है वहाँ के जो लोकल लोग हैं, हरियाणा के जो लोकल रेसिडेंट हैं, उनमें अगर प्राइवेट जॉब 100 है तो 75 जो है जॉब्स वहाँ के लोकल लोगों को दिए जाएंगे प्राइवेट जॉब्स में, जिसमें पचास हज़ार तक की जो है इन्होंने लिमिट रखी है। पचास हज़ार तक की जो सैलरी की लिमिट है उसमें जो है हरियाणा के ही लोगों को जॉब मिलेगी, ठीक। इसका एक सीधा साधा जो है वो एक तो इफेक्ट ये पड़ेगा कि लोग नोएडा भाग जाएंगे, ठीक है ना, नोएडा को फ़ायदा होगा इसमें, एनसीआर के आसपास जो भी है। प्राइवेटली सेक्टर जो है सैलरी स्लैब बना दी, पचास हज़ार के नीचे वाले में पचहत्तर परसेंट का कोटा रिजर्वेशन जो है किसको, लोकल जो वहाँ के हरियाणा के लोग हैं उनको दिया जाएगा। ये बिल का नाम है Haryana state employment of local candidates bill, ठीक। पचास हज़ार सीलिंग है, पचहत्तर परसेंट वो है। ये लॉ जो है किस पे किस पे लागू होगा? जो भी कंपनियां हैं, society हैं, ठीक, ट्रस्ट है, न्यास हैं, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप हैं, पार्टनरशिप फर्म्स हैं, कोई भी पर्स जो दस या दस से ज़्यादा पर्सन्स को एम्प्लॉय कर रहे हैं, या फिर ऐसी कोई भी एंटिटी जिस पर गवर्नमेंट जो है समय के समय समय पे बताएगी भैया ये इसके अंतर्गत आएंगे, यहाँ पे भी रिजर्वेशन होगा प्राइवेट सेक्टर में। अब देखो इसके दो लीगल इश्यूज हैं, कानूनी मुद्दे हैं। पहला तो यही है कि क्वेश्चन ऑफ डोमिसाइल रिजर्वेशन, क्या ऐसा कुछ जैसे कहा जाता है ना कि race, caste, place of birth, ठीक, तो इस पे जो है क्या प्लेस ऑफ बर्थ के हिसाब से क्या रिजर्वेशन होना चाहिए पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, तो ये वाला क्वेश्चन एक तो है। लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है, दूसरा क्वेश्चन कि क्या हम प्राइवेट सेक्टर को ये ऐसा जो है आरक्षण पे मानने के लिए मजबूर कर सकते हैं क्या एम्प्लॉयमेंट देने के लिए? तो अगर देखा जाए तो आपका आर्टिकल नंबर 16 सब क्लॉज 4 जो है आपका कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें ये कहा तो गया है कि राइट टू इक्वलिटी के आधार पे और जो है हम एक एफर्मेटिव एक्शन करना चाहते हैं, सकारात्मक कुछ कार्रवाई करना चाहते हैं, ताकि जो लोग, क्योंकि हम लॉ को, सॉरी रूल है जो लॉ है, लॉ को जो है हम सेम लॉ, ठीक, समान तरीके से का जो लॉ है वो असमान लोगों पे नहीं, कोई ऊपर है कोई नीचे है, तो सब पे एक एक लेवल प्लेइंग फील्ड आ जाए तब तक के लिए हमें अफर्मेटिव एक्शन लेना है, उसके लिए सब चीज़ें लाई गई थी। तो हम लेकिन इसमें भी ये जो आर्टिकल है इसमें भी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की बात कही गई है, कहीं पे भी इसमें प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट की बात नहीं कही गई है। अच्छा, तर्क गवर्नमेंट का क्या है अभी समझाऊंगा इसमें। कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे भी ये नहीं कहा है कि प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट में स्टेट ड्रॉ कर सकता है, ये आरक्षण को लागू करा सकता है। अच्छा, ऐसे अधिनियम पारित करने के पीछे सरकार का तर्क यह है कि भैया ये पब्लिक सेक्टर जॉब जो है एक तो बहुत ही ज़्यादा कम हो गई हैं। क्यों कम हुई हैं? सरकार ही कर रही है, अब उस फिर भी उसमें उनकी गलती नहीं है। ये पब्लिक सेक्टर वाली जॉब कम हो गई हैं और इसमें कह रहे हैं जो भी जॉब है वो अब ज़्यादातर जो है वो प्राइवेट सेक्टर में ही है।
और जो है हमें अगर constitutional mandate right to equality वाला ये लेवल प्लेइंग फील्ड वाला लाना है सभी सिटीजन्स के लिए, तो अब हमें जो है प्राइवेट सेक्टर्स में आरक्षण लाना चाहिए। और इसके पीछे तर्क, उनका आर्गूमेंट ये है कि प्राइवेट जॉब जो क-, जिस जब हम इसलिए डालना चाहते हैं क्योंकि प्राइवेट इंडस्ट्रीज जो हैं, क्या यार वो पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं यूज़ करते हैं? जिस लैंड पे वो लोग अपना बनाते हैं ऑफिस ऑफिस, वो हमने सब्सिडाइज रेट में उनको दी है, ठीक। उनको जो लोन वोन मिलता है पब्लिक बैंक से वो भी कम, कई जगह तो कर का हम जो उनका जो टैक्स है उसको भी एग्जेम्प्ट कर देते हैं, नहीं देना पड़ता उनको, टैक्स हॉलीडे भी बोला जाता है इसको। तो ये सब तो हमको दे रहे हैं ना, सब्सिडी भी उनको फ्यूल पे दी जाती है। तो जब पब्लिक से वो सपोर्ट ले रहे हैं तो क्या उनको आरक्षण नहीं देना चाहिए, ये बात कही जा रही है। अच्छा, लॉ बना देने से ज़मीन पे लॉ लागू हो जाए ये ज़रूरी नहीं है। ethics पेपर फोर में आप लोगों को पता है, वो एक उसमें जो है टॉपिक भी दे रखा है, क्या लॉ एक एथिकल गाइडेंस की तरह है, तो कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। क्या अन्य देश भी इस तरह की कार्रवाई करते हैं? एफर्मेटिव एक्शन जो है, सकारात्मक कार्रवाई जो है, हाँ कहीं भी की है। जैसे यूएस में क्या है कि आपका जो रेशियल बहुत ज़्यादा वहाँ पे दिक्कत होती है, रेशियल रेशियल बहुत भेदभाव किया जाता है, तो वहाँ पे भी मॉनेटरी आपका मौद्रिक क्षति या निषेधाज्ञा जो है आपका राहत, ये सब दिया जाता है डिस्क्रिमिनेशन होने पे। आपका कनाडा में भी दिया जाता है एम्प्लॉयमेंट इक्विटी एक्ट के अंतर्गत, जो माइनॉरिटी ग्रुप है स्पेशली एब ओरिजिनल्स, जो बिल्कुल वहाँ के असली जो रहने वाले लोग थे उनके लिए, और प्राइवेट सेक्टर में भी लागू किया जाता है। 2019 में आंध्र प्रदेश ने भी ऐसे लॉ लाया गया था जिसको चैलेंज किया गया था कोर्ट में। इससे पहले 2004 में यूपीए, जो कांग्रेस लेड यूपीए गवर्नमेंट थी, वो भी उन्होंने भी क्या किया था, एक गवर्नमेंट, एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की एक बनाई थी मनमोहन सिंह की सरकार के अंतर्गत, और उनसे कहा था जरा यार देखो क्या प्राइवेट सेक्टर में हम लोग को रिजर्वेशन लाना चाहिए क्या, मतलब इस पर पहले बातचीत हो रही थी, लाए नहीं थे वो लोग, ठीक, ये वाली बात है। अच्छा, अगला जो हमारा टॉपिक है आईआर से रिलेटेड है, Sri Lanka द्वारा नई भारत जापान बंदरगाह परियोजना को मंजूरी दे दी गई है। आप समझना, राजपाक्सा जो है ये अब गेम खेल रहा है तगड़ा, ये थोड़ा सा वैसे चाइना तो प्रो है, लेकिन अब ये क्या कर रहा है, ये दोनों लोग के लेके चल रहा है, ये ये होशियारी होती है, इंडिया और जापान को भी लेके चल रहा है, ठीक, साथ में। क्यों? क्योंकि अगर सिर्फ इसको निगलेक्ट कर देंगे और सिर्फ चाइना पे करते रहेंगे तो चाइना इतना बड़ा ड्रैगन है कि ये इनको कहा जाएगा। तो ये सोच रहा है थोड़ा काउंटर बैलेंस भी किया जाए, इंडिया जापान को भी रखा जाए, भले ही फेवर इसको करो लेकिन जो है इनको भी रखो, दोनों लोग से जितना फ़ायदा हो सके उतना लो, ये वाली बात है। वेस्ट कंटेनर टर्मिनल जो है उसको जो है इन्होंने कह दिया भैया तुम बनाओ। और अब जो है पहले इन्होंने क्या था, ईस्ट कंटेनर टर्मिनल वाला जो था वहाँ पे ट्रेड यूनियन जो थे, व्यापार संघ जो थे, उनके अपोजिशन के बाद जो है कैंसिल कर दिया गया था, ठीक। तो अब लेकिन जो है ये कह रहे हैं कोई बात नहीं, अब वेस्ट कंटेनर टर्मिनल पे आ जाइए, अब हम आपको पचासी परसेंट दे रहे हैं, जो कि चाइना जो बना रहा है वहाँ पे उसके समान, वहाँ पे चाइना को भी जो है पचासी परसेंट दिया गया है स्टेक्स, इंडिया और जापान को भी पचासी परसेंट दिया। तो यहाँ पे एक जो है बैलेंसिंग जो है एक्ट कर दिया है चाहे इन्होंने, राजपक्षे जो Sri Lanka वाले गवर्नमेंट है। ईस्ट टर्मिनल में तो वो कह रहे हैं, भैया तुम्हारे पास इक्यावन परसेंट था, वहाँ पे हमने तुमको मना कर दिया ट्रेड यूनियन की वजह से, लेकिन अब तो अच्छी डील दे रहे हैं, आप पकड़ लो, ठीक। और इसमें कौन काम करेगा इंडिया की तरफ से? अडानी और स्पेशल इकोनॉमिक जोन वाले, ठीक, पोर्ट वाले। अडानी हर जगह बढ़ रहा है, सेकंड नंबर पे आ चुका है भारत के सबसे अमीर लोगों में, ठीक। अभी हुरून वाली लिस्ट में आपने देखा होगा, state owned Sri Lanka port authority जो है उन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन निकाला है, ठीक, आपका जो है। और इसमें ये कह रहे हैं कि 2019 में इंडिया जापान को डेवलप करने के लिए ईसीटी, वहीं ईस्ट कंटेनर टर्मिनल दिया गया था सिरिसेना द्वारा, लेकिन वो जो है कैंसिल कर दिया गया। वहाँ कोलंबो पोर्ट ट्रेड यूनियन जो थे उन्होंने इसको जो है इसके जो है प्रस्ताव को विरोध किया था, इसमें उनचास परसेंट स्टेक थे, उसको ख़त्म कर दिया, अब पचासी परसेंट दे दिया गया है, ठीक। पहले उनचास था, पचासी परसेंट हो गया है। अब जो है ट्रेड यूनियन के दबाव में आके महिंदा राजपक्षे ने वो डील कैंसिल कर दी थी। अब जो है श्रीलंकन गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि अडानी पोर्ट और सी जी एस ई जेड जो है कंसोर्टियम, ये अप्रूवल जो है दिया जा चुका है इंडियन हाई कमीशन द्वारा। और जो है अब इसमें इंडियन गवर्नमेंट सोर्स से हालांकि इसको डिस्प्यूट कर रहा है, लेकिन अब वेस्ट कंटेनर टर्मिनल में इंडिया और जापान की तरफ से अडानी और अडानी ही काम करेंगे, देखिए, ठीक है। और ये जॉन की लिए जो है Sri Lanka वाले हैं, ये काम करेंगे। पैंतीस साल के लिए है, बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफ़र के लिए होगा, मतलब बनाएंगे इंडिया वाले, ठीक, और ये इंडिया और जापान वाले ऑपरेट करेंगे और पैंतीस साल के बाद ट्रांसफ़र कर देंगे श्रीलंकन गवर्नमेंट को, ठीक। इसको क्या बोलते हैं? बिल्ड ऑपरेट, बी ओ टी बोलते हैं, ठीक। ये पीपीपी मॉडल होता है एक तरीके का। और पीपीपी क्या है? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। जो कैबिनेट ने डिसाइड किया कि पचासी परसेंट दिया जाएगा, इतना ही चाइना मर्चेंट पोर्ट को भी पचासी परसेंट दिया गया है कोलंबो इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल में, तो ये अच्छी बात है। और इससे पहले ये कह रहा है कि these terms are better than जो पहले ईसीटी था उससे बेटर है, क्योंकि वहाँ पे Sri Lanka पोर्ट अथॉरिटी के पास इक्यावन परसेंट था, जो कि मतलब मेजॉरिटी स्टेक होल्डर था, लेकिन अब जो है पंद्रह ही परसेंट है। पचासी परसेंट किसके पास है? इंडिया और जापान के पास में, ठीक। ये वाला मैपिंग है इंडियन ओशियन में, ये Sri Lanka हमारा बिल्कुल पुछल्ले की तरह लटका हुआ है। पाक स्ट्रेट हो गया, धनुष कोड़ी हो गया, ठीक, पाक बे हो गया, इस तरीके से देखिए बे ऑफ बंगाल है आपका इंडियन ओशियन। कौन सी जो है इसको ये जा रहा है ये बताइए आप लोग, ठीक है, कौन सी जो है ये लैटिट्यूड है, इसका जवाब दीजिएगा। अगला जो हमारा सेक्शन आता है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि सिर्फ पढ़ना ही नहीं, पढ़ के क्या कैसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है एग्जाम में, वो समझना भी जरूरी है। तो देखिए Q Q S world university ranking आती है, उससे संबंधित कौन कौन से स्टेटमेंट सही हैं। ये ग्यारहवीं जो है एडिशन थी क्यू एस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग की, चार मार्च को इसको जो है लाया गया है। और ये रिपोर्ट कौन कंपाइल करता है? क्यू एस का फुल फॉर्म बड़ा अच्छा है, क्वैक क्वैक साइमंड्स नाम से है इसको, वैसे मतलब अलग नाम है, क्वैक कुरेली साइमंड्स है। तो ये सही है स्टेटमेंट, ये तो बिल्कुल सही है। तो दूसरा किस किस में है? तीनों में है, ठीक। तो अभी ये वाला एलिमिनेट कर पाए हो आप। फिर इसके बाद क्या है कि ranking provided the independent comparative analysis regarding the performance of चौदह हज़ार चार सौ पैंतीस इंडिविजुअल यूनिवर्सिटी के बारे में इन्होंने कहा है। तो तीसरा भी सही है। तो अब तीसरा और दूसरा तो किसी दूसरा तो था ही। अच्छा, इसमें सभी सारे सही हो जाएँगे, पहला भी सही है, ठीक है, जिसमें इलेवेंथ रैंकिंग ये सब बताया गया था। देखिए इंडिया में टॉप परफॉर्मिंग जो इंस्टीट्यूट है, इंडियन इंस्टीट्यूट, वो है आईआईटी मद्रास। और आईआईटी मद्रास जो है तीसवीं रैंकिंग आई है पेट्रोलियम इंजीनियरिंग में। आईआईटी बॉम्बे की इकतालीसवीं रैंकिंग है मिनरल इंजीनियरिंग में, ठीक है, खनिज अभियांत्रिकी में। आईआईटी खड़गपुर की चौवालीसवीं है माइनिंग इंजीनियरिंग में, यानी कि जो है खनन वाले में। और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली जो है वो पचासवीं उसकी रैंकिंग है। डेवलपमेंट स्टडीज़ में OP Jindal government global university जो है ये प्राइवेट संस्था है एमिनेंस की, ये जो है टॉप हंड्रेड में इसका भी नाम आ गया है। अगला जो हमारा टॉपिक है, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है कि सिमलीपाल जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र यानी कि बायोस्फीयर रिजर्व जो है उससे रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट गलत है, आप बताना है आप लोगों को। सिमलीपाल जो है जंगली पशुओं के लिए विस्तृत श्रृंखला का वासस्थल है, जिसमें पक्षियों, अभयचरों, सरीसृपों के अलावा बाघ और हाथी भी शामिल हैं। एकदम सही है ये। ये यूनेस्को का world network of biosphere reserve आता है दो हज़ार दो हज़ार नौ से, सही है ये भी। तो ये दोनों सही होगा। तीस और गलत पूछा गया तो गलत कौन सा होगा? थर्ड, क्योंकि ये उड़ीसा में है ना कि मध्य प्रदेश में। अच्छा, उड़ीसा में कौन सा आता है? अचानक मार अमरकंटक, ठीक, ये भी एक बायोस्फीयर है, नाम समझ लेना, नाम बहुत अच्छा है, अचानक मार अमरकंटक, ठीक है, ऐसा मारेंगे अमर हो जाओगे। तो उसके बाद क्या है, it is situated in the northern part of the Odisha का मयूरभंज जो डिस्ट्रिक्ट है उसके उत्तरी पार्ट में पाया जाता है ये बायोस्फीयर रिजर्व। और अभी इसमें क्या है, बहुत ही ज़्यादा दनावल हो गया था, मतलब कि आग लग गई थी, भीषण आग लग गई थी। और जो है इसमें कोर एरिया तो बचा रहा आग से, लेकिन जो वहाँ की जैव विविधता है, विविधता वो उसको काफ़ी थ्रेट हो गया। और इसमें देखो तीन, एक तो एलिफेंट रिजर्व है और तीन जो है वन्य जीव अभयारण्य है, ध्यान रखना, इसके नाम से हो सकता है पूछ ले, सिमलीपाल बायोस्फीयर ना पूछे ये पूछ लेगा। सिमलीपाल कुलदिहा हदगढ़ ये एलिफेंट रिजर्व है।
ठीक, और इसमें इसको अब मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व भी बोला जाता है। इसमें तीन जो है संरक्षित क्षेत्र हैं। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व हो गया एक तो, दूसरा हदगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यानी वन्य जीव अभयारण्य है, और कुलडीहा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इसी प्रकार से हमारा जो है आज का सेशन खत्म होता है। यार आप लोग लाइक वाइक नहीं करते हो, प्लीज़ लाइक जरूर किया करो, इससे मुझे बहुत प्रोत्साहित प्रोत्साहन मिलता है। आप लोग, मुझे ये भी लगता है कि आप लोग को पसंद आ रहा है इसी तरीके से, और आप लोग को आगे से अच्छा से अच्छा कंटेंट आप लोग के लिए लाया जाए। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। और अगर आप लोग को जो है सिलेक्शन लेना है तो आप लोग को क्या करना पड़ेगा, जो क्वेश्चन मैं पूछता हूँ उसके आंसर जरूर लिखने चाहिए। और अगर आप लोग को पर्सनल गाइडेंस लेना है और आपको टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल और personal guidance one to one सब कुछ सुधार करना है एक ही जगह पर, तो आप लोग हमारा Paid Group ज्वाइन कर सकते हैं। UPSC का 12 March को और EPFO 2020 का 9 March से स्टार्ट हो रहा है। ताज़ा ताज़ा गरम गरम Paid Group आप लोग कॉल कर सकते हैं। सिर्फ इन दो नंबर पर ही कॉल करिएगा, eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पर कॉल करके एडमिशन ले सकते हैं। तो कल फिर से आपको से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, और तब तक के लिए आप लोग से अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।